ये भाई ये जानते हो, ये वो वाला टाइप है कि चीनी वाले जो क्वेश्चंस आते हैं कि दुकान पे जब चीनी लेने गए तो दाम आपको बढ़ा मिला, अब सौ रुपए में आपको चीनी कम या ज़्यादा खरीद के लेकर आओगे तो ये बताओ जो दुकान का जो पहला मूल्य क्या था और अभी मूल्य क्या था। चलो यहां से एक क्वेश्चन फिक्स कर लेना, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन जिन बच्चों को समझ में आए लाइक कर देना और इस क्वेश्चन को फिक्स कर लेना कि ये क्वेश्चन तो हमारे पेपर में आता है, और अगर नहीं आएगा तो जब तक नो बोलते रहना जब तक समझ में नहीं आया। मैं आपको समझाता रहूंगा कि क्या कहता है। पहले पूरे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ने का काम है, क्या कहता है क्वेश्चन जरा समझना। चीनी के मूल्य में हमने 25% की कमी कर दी तो जो उपभोक्ता था वो एक सौ बीस रुपये में 3 किलो चीनी ज़्यादा खरीदा। अब बताओ चीनी का प्रारंभिक वाला और नया वाला क्या मूल्य है, ठीक, ये क्वेश्चन पूछा गया। क्या चाहते हो इस क्वेश्चन में, जादू देखना चाहते हो कि कॉन्सेप्ट देखना चाहते हो, ये बता दो पहले, दोनों चीज बता दो। और दोनों के दोनों चीज ही दुनिया का किसी भी क्वेश्चन आ जाए जहां पे चीनी आलू बोरा कुछ भी कम या ज्यादा खरीदोगे सभी में लागू होगा। क्या देखना चाहते हो पहले तो ये बता दो भाई। आए जादू देखना चाहते हो पहले कि पहले कॉन्सेप्ट दिखा दिया जाए? चलो आते समझाते हैं कैसे इस क्वेश्चन करेंगे, पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं क्या दिक्कत है। भाई देखो पहले लिखते हैं और यहां पे लिखा हमने अभी का दाम यानी बात का दाम, ठीक। अब मेरी बात को ध्यान से समझना क्या करेंगे, ठीक। अभी पहले कॉन्सेप्ट देख लेते हैं फिर जादू दिखा देंगे, ठीक है। दोनों चीज पहले समझाएंगे, पहले आराम से पहले कॉन्सेप्ट देखते हैं। हुआ क्या, चीनी का दाम 25% कम हो गया, यानी बोले तो 25% कम मतलब होता है एक बटे चार, होता है कि नहीं होता? यानी 25% का मतलब एक बटे चार। तो अगर पहले दाम 4 रहा होगा तो अब दाम क्या 3 हो गया होगा कि नहीं हो गया होगा? अब कुछ बच्चे कहेंगे सर जी यही नहीं समझ में आया, तो हमने कहा लो अगर ये भी नहीं समझ में आया तो आपको और बच्चों के तरीके से समझा देते हैं, जरा समझो। 25% कम होने का मतलब अगर पहले 100 रहा होगा तो 25 कम यानी 75 हो गया होगा, यानी 25 चौका 100, 25 से 75। बोलो अब तो समझ में आया कि नहीं आया? आ गया ना। अगली बात पे आते हैं। ये भाई सेलिंग प्राइस का वैल्यू कर रहा है कि भाई पहले चीनी 4 रुपए का बेचता था तो अब 3 रुपए का बेचता है। अगर मान लो मैंने यही कॉस्ट प्राइस कर दिया, आप सभी को पता होना चाहिए सेलिंग और कॉस्ट ऑलवेज उल्टा होते हैं। अरे सीधी सी बात है कि नहीं है? ठीक है, अब आ जाते हैं क्या मामला है, अब समझते हैं। हुआ क्या, हमारे हिसाब से यह समझ में आया कि उसकी जो प्राइस है ना वो 3 से 4 हो गई कॉस्ट प्राइस, और उसकी वजह से हमने एक सौ बीस रुपए में 3 किलो चीनी ज़्यादा खरीद लिया। अच्छा ठीक है, आपके रेशियो में कितने का डिफरेंस आया? एक रेशियो का, और किलो में कितना ज़्यादा खरीदा? 3 केजी ज़्यादा खरीदा। तो भैया 3 रेशियो की वैल्यू, एक रेशियो की वैल्यू 3, तो 3 रेशियो की वैल्यू 9 और 4 रेशियो की वैल्यू 12, क्योंकि एक की वैल्यू 3 तो 4 गुणे 3 बराबर 12, 3 गुणे 3 बराबर 9। ये आंसर नहीं है, ये ना सोचना कि यही आंसर हो गया। अब जितना पैसा लेके जाओगे उसी में तो खरीद के लेकर आओगे, कैसे ही दे देगा वो। आप ले गए थे एक सौ बीस रुपया, 120 से डिवाइड कर दो, कितना लेके गए थे? 120 रुपया। 120 से डिवाइड कर दो, यानी अभी अभी बाद वाला, यानी अभी जो चीनी का प्राइस है वो 10 रुपया पर केजी चल रहा है। और पहले तीन त्रिका नौ, तीन चौका बारह, जो पहले प्राइस था वो चालीस बटे तीन था। अब बोलो क्या सबको बात समझ में आई कि नहीं आई? यही था एक बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट जो आपको समझना था। I think मेरे सारे प्यारे भाई बहनों को बात समझ में आ गई होगी। ये कॉन्सेप्ट है, जादू तो अब दिखाएंगे ना, ये तो पहले कॉन्सेप्ट समझ लो। और इसी तरह के कहाँ गए भाई, आओ जरा सा जल्दी से क्वेश्चन। हाँ ये कॉन्सेप्ट समझ लो पहले तो सबके सब, ये कॉन्सेप्ट है। क्लियर? कुछ समझ में आया कि नहीं आया? कॉन्सेप्ट आया समझ में, है ना? अभी ऐसे जादू नहीं दिखाएंगे, पहले मुझे ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताओगे तभी जादू दिखा पाएंगे भाई। ऐसे नहीं कि तुरंत ही आपको जादू दिखा दिया बस काम खत्म। कॉन्सेप्ट सिखा दिया आपको, जादू मैं खुद बताऊंगा, लेकिन पहले सेम टू सेम हूबहू यही क्वेश्चन है, सॉल्व करके दिखा दो फिर बता दे भाई। ठीक, चलो आ जाओ, फिर से समझा देंगे, don't worry, पहले तो सॉल्व तो करिए। क्या कहता पहले क्वेश्चन तो पढ़ो। बहुत शानदार। कहता है कि चीनी का प्राइस 25% बढ़ा दिया, अब हुआ क्या, 100 रुपए में 4 किलो कम खरीद रहे हैं। बताओ कि चीनी का नया प्राइस क्या होगा। बहुत अच्छा, बहुत शानदार, समझना भाई। ये पहले का प्राइस है और ये अभी का प्राइस है। ये सब आप पेपर में नहीं लिखोगे तो मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ, आप तो जल्दी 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 रेशियो लगाते चले जाओगे, तुरंत नंबर लेकर चले आओगे। 25% दाम बढ़ा, यानी पहले दाम अगर 100 रहा होगा तो अब 125 हो गया, तो 25 चौका 100 और 25 पच्चीस 125, ये सेलिंग प्राइस होगा। तो क्या कॉस्ट प्राइस आपका 5 और 4 होगा, और डिफरेंस आया एक रेशियो का, और इसमें आपने कितना किलो ज़्यादा कम खरीदा, 4 किलो कम खरीदा। उसने नया वाला पूछा ना, तो नया वाला ये है ना, एक रेशियो बराबर 4, 4 रेशियो बराबर 16, कितना रुपए लेकर गए थे, 100 रुपए लेकर गए थे, 100 बटे सोलह, चार चौका सोलह और 25, यानी नया वाला प्राइस कितना हो गया, पच्चीस बटे चार हो गया। बस आंसर आ गया। यही आ रहा कि नहीं आ रहा भाई? बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत जिंदाबाद। बताओ क्या किसी को गड़बड़ है, किसी को कोई दिक्कत है? नहीं। अब ये बताओ चीनी का पुराना मूल्य अगर यहां पूछता तो कितना बताते कि चीनी का पहले वाला प्राइस कितना था? आप कहोगे सर जी एक रेशियो बराबर 4, तो 5 रेशियो बराबर पांच चौका बीस, कितना रुपए लेकर गया था, 100 रुपए लेकर गया था, तो चीनी का पहले प्राइस था बीस पंचे सौ, यानी 5 रुपया। खत्म बात। ठीक, तो क्या जादू दिखाया जाए अब? अरे बोलो हाँ या ना। जादू भी एक कॉन्सेप्ट है और वो भी हर जगह यूज होगा, हर जगह यूज होगा, चाहे जितने भी, क्योंकि मैं आपको ट्रिक तो कभी बताया नहीं, हमेशा एक कॉन्सेप्ट बताया जिससे आप आराम से कर पाओ। अच्छा देखिए इसके बाद भी वही क्वेश्चन है क्या? अच्छा चलो ये क्वेश्चन दूसरे टाइप का, चलो ये बताओ। अब आओ ये क्वेश्चन को समझते हैं और करते हैं। चलो भाई जादू सीखते हैं और जादू कैसे कर पाएंगे देखेंगे भाई, ध्यान से देखेंगे जादू कैसे करेंगे। कह रहे जादू से सॉल्व करिए सर जी, लाइक करो तब ना जादू सॉल्व कर दे, कि ऐसे ही कर दे। आए चलो देखो, जादू से ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो पाएगा। पूछो क्यों? पूछो भाई सबके सब, ये तो पूछ ही लो कम से कम कि सर जी आखिर जादू से ये क्वेश्चन मैंने कहा सॉल्व नहीं हो पाएगा, पूछो क्यों?
पूछो तो भाई। हाँ देखो इसी वजह से जादू से ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा, क्योंकि जादू वाला काम कब होता था? जब धूप निकलता था। और अभी क्या धूप निकला है? अभी तो पूरे जगह कोहरा ही कोहरा है, तो फिर कैसे जादू से सॉल्व हो पाएगा, ये भी तो सोचो भाई। सभी ने देखा ना कि जादू क्या करता है, जादू की शक्ति कब आती है? जब धूप होता है तभी आती है। और अभी इतना ज़्यादा कोहरा हर जगह कि धूप है ही नहीं, तो भी जादू वाला क्वेश्चन नहीं सॉल्व हो पाएगा। लेकिन फिर भी हम करते हैं, ठीक है। आओ जरा समझते हैं कैसे कर पाएंगे जादू से इस क्वेश्चन को। ध्यान से समझना और ध्यान से करना, आसानी सा कॉन्सेप्ट है, आराम से कर सकते हैं, ठीक है। चलो, कह रहा धूप निकला हुआ हमारे क्या, आ जाओ भाई। देखो ध्यान से समझना यार, 25% वैल्यू बढ़ी तभी ना आदमी ने 100 रुपए में 4 किलो चीनी कम खरीदा। अगर क्या वैल्यू नहीं बढ़ती तो क्या वो कम या ज़्यादा खरीदता? नहीं, जितना पहले था उतना ही खरीदता। लेकिन उसने कम या ज़्यादा क्यों खरीदा? क्योंकि 25%, राहुल देखो जरा एक सेकंड, जरा वॉइस बंद करिएगा। हेलो, फोन आ गया था दादा, इसी वजह से थोड़ा सा रुकना पड़ा, कोई परेशानी नहीं, समझते हैं। क्या 25% वैल्यू बढ़ी तभी तो हमने 100 रुपए में 4 किलो कम खरीदा। 25% वैल्यू बढ़ी तभी तो हमने 100 रुपए में 4 किलो कम खरीदा। अगर वैल्यू ना बढ़ती तो क्या कम या ज्यादा खरीदते क्या? नहीं ना। तो आपने 4 किलो कम या ज्यादा इसी वजह से खरीदा क्योंकि 25% वैल्यू बढ़ी थी और 100 रुपए लेकर गए थे, मतलब 100 का 25% ही किसके बराबर है? 4 रुपए के बराबर है। 4 केजी की वैल्यू है, खत्म हो गया। 4 केजी की वैल्यू 25 है तो 1 केजी की वैल्यू कितना आएगा? पच्चीस बट्टे चार आएगा। और यही चीनी का नया मूल्य था कि नहीं था, जरा देखो हाँ या ना। कहोगे सर जी समझ में नहीं आया, हम क्या फिर से समझाएंगे, क्योंकि जादू है ना, जादू इतनी आसानी से थोड़ी सबको समझ में आएगा। यही था कि नहीं था चीनी का नया वाला मूल्य जो हमने निकाला है पच्चीस बटे चार? अरे हाँ या ना, जरा जल्दी से बता दो एवरीवन एंड एवरीबॉडी, पक्का? अब फिर से समझते हैं क्या भाई आपने 4 किलो कम या ज्यादा क्यों खरीदा? इसी वजह से क्योंकि आप पहली बात तो इतना रुपया लेकर गए थे और इतना परसेंट दाम बढ़ा। अगर आप 100 रुपए ना लेकर गए होते, 200 रुपए लेकर गए होते, तो इस 4 किलो की जगह पे 8 किलो कम खरीद के लाते कि नहीं लाते? अरे हाँ या ना। तो आपने ये 4 किलो चीनी इसीलिए कम खरीदा क्योंकि मैं 100 रुपए लेकर गया था और 25% दाम बढ़ी है। अब कहोगे सर जी तो जादू से याद रखना, जादू से नया वाला मूल्य निकाल लोगे आप लोग, और नया वाला मूल्य है वो 25% बढ़ी है, यानी ये 125% की वैल्यू होगी। और आपसे अगर 100% का पूछा जाएगा तो आराम से कर लोगे कि नहीं कर लोगे? अरे पक्का है कि नहीं पक्का? अरे हाँ या ना? ठीक, अब जरा अगली बात पे आते हैं, इस क्वेश्चन को जरा करो और मुझे बताओ चीनी का नया मूल्य। देखो मैंने 10 निकाला ऑलरेडी, और आप सभी जरा जल्दी से बताना कि भाई नया वाला मूल्य कितना आएगा, सबके सब जरा जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, ठीक। चलो हाँ अब समझते हैं भाई 3 किलो चीनी ज्यादा क्यों खरीदा। पहले मुझे सबके सब अपने मन से बताओ, कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो? पहले तो अपने मन से बताओ सबके सब, फिर मैं बताऊंगा।
बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत जिंदाबाद। नया वाला मूल्य कितना आएगा चीनी का? अरे आया कि नहीं आया? अब समझते हैं भाई, हमने तीन किलो चीनी कम या ज़्यादा क्यों खरीदा? क्योंकि पहली बात तो मैं 120 रुपए लेके गया था और 25 परसेंट की कमी आई थी, तो 120 का 25 परसेंट ही तो है, तो 25 चौका 100, चार तिया बारह, और तीन किलो की वैल्यू 30, एक किलो की वैल्यू 10, और यही क्या चीनी का नया वाला मूल्य था कि नहीं था? जरा जल्दी से बता दो। अरे हाँ या ना। खत्म हो गया क्वेश्चन। कैसा लगा बोलो भाई? लगा ना? ये क्वेश्चन आपको लिखना भी पड़ेगा क्या इस चीज को? नहीं ना, आप तो ये मन में सॉल्व कर लोगे भनावन तरीके से, बिना किसी दिक्कत, बिना किसी परेशानी का। अरे हाँ या ना एवरीवन एंड एवरीबॉडी, पक्का है? कर लोगे कि नहीं कर लोगे? चले अब ये टाइप यहाँ पे होता है खत्म। अब हम थोड़ा सा अगले टाइप पे चलते हैं और अगली बात को समझते हैं कि अगली बात क्या है और अगला टाइप का क्वेश्चन क्या आता है, वो ये वाला आता है। देखो सारे टाइप कराएँगे, ये बात का आप बिल्कुल ही चिंता ना करना कि सर जी ये टाइप नहीं हुआ, वो टाइप नहीं हुआ, हर टाइप कराएँगे, चाहे दुनिया कोई भी टाइप आपसे पूछा जाए। अगर आप यहाँ पे चैनल पे टिके हो तो आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा, इस बात का याद रखना। बहुत बढ़िया, चलो भाई आ जाओ। कहता है यार प्राइस तो बढ़ गई, अब हमें खपत कम करना और कितना कम कर देगी खपत, मामला हमारा एकदम वही रहे, सिंपल है, कोई परेशानी ना हो। बताओ भाई, बहुत बढ़िया, समझना क्या कह रहा है। चीनी की प्राइस मान लो पहले सौ रुपए थी, बीस रुपए बढ़ी, यानी अब प्राइस एक सौ बीस हो गई है। ये बताओ कि उसकी खपत कितना कम करा जाए कि कोई बदलाव ना हो उसके एक्सपेंडिचर में। तो आप जो कम करोगे वो बढ़ी हुई प्राइस से कम करोगे कि नहीं करोगे? करोगे ना। और कितना कम करोगे? बीस रुपए कम करोगे। तो हमने बीस रुपए कम किया और कहां से कम किया? जो प्राइस बढ़ गई है वहां से कम करेंगे। तो बीस बटे एक सौ बीस इंटू हंड्रेड, बीस छक्का एक सौ बीस, सौ बटे छह, बोले तो पचास बटे तीन प्रतिशत is the right answer of this question. क्या बात सभी को समझ में आई कि नहीं आई? यानी सोलह दो बटे तीन। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत शानदार, बहुत जिंदाबाद। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम नहीं, हर बच्चे को समझ में आ गई ना। पचास बटे तीन कर लोगे, ठीक, सिंपल सा। क्या कि कितना कम करेंगे? हम करेंगे 20 कम। अरे कितने से? जो प्राइस बढ़ी है उससे इंटू क्या कर देंगे? 100 करेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। REASONING की क्लास की टाइमिंग शाम को तीन बजे चलती है। तीन बजे की क्लास में आप लोग REASONING वाले में आ जाया करिए, वहां से आपको REASONING बिल्कुल समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो एक ये क्वेश्चन पे आ जाते हैं, ठीक है। चलो आसान सा क्वेश्चन, ये भी बहुत घबराने की जरूरत नहीं है ऐसे क्वेश्चन में, है ना, आसान से है, आराम से कर सकते हो, बहुत घबराया नहीं जाता। चलो हाँ हाँ, और यही चैनल पे है, ठीक है, हाँ चलो भाई आ जाइए, बहुत अच्छा। आप ऊपर जाओगे तो आपको ऊपर सब दिखाई देगा, चैनल आठ जो लगा है ना वहां पे आपको ऊपर सब दिखाई देगा, क्या है, कब है, कैसे है, क्यों है, क्या क्या नहीं है, वो सब दिखाई देगा।
ठीक है। अच्छा एक काम करो, अभी एक थोड़ा सा रुको यहीं पे, और जितना बच्चा अभी चैनल पे नया है और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, एक काम करो भाई सबके सब सब्सक्राइब कर लीजिए, और आपको बेल आइकन दिखेगा बगल में, वो दबा लेना, ताकि जैसे कोई वीडियो पड़े आपको नोटिफिकेशन उसकी मिल जाए। क्या करना, दो काम कर लो, डन बोल दो भाई कमेंट बॉक्स में। जितने बच्चे ने अभी तक नहीं किया, क्योंकि बहुत सारे नए बच्चे यहाँ पे दिख रहे हैं, नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन का बटन है, बटन दबाइए और कमेंट बॉक्स में डन बोल के फिर आगे क्वेश्चन को फॉलो आप कंटिन्यू करते हैं। हो गया भाई सभी का, पक्का है, पक्का? पहले तो सब्सक्राइब कर लो भाई सबके सब, डन डन आ डन। अरे हुआ कि नहीं हुआ भाई सबका, पक्का है? चलो हो गया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बेटा, ठीक है। चलो बहुत अच्छा, जितना बच्चा नया सबके सब सब्सक्राइब कर लीजिए और सबके सब डन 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 बोल दीजिए। Good morning guys, good morning, good morning. अच्छा अभी कई सारे बच्चे अभी अभी उठ के तुरंत आ रही यार क्या चल रहा है इतना खतरनाक तरीके से, आज जरा देखते हैं, है ना। आपने कहाँ पढ़ा था? बहुत बढ़िया, बिल्कुल सफिशिएंट है बेटा रूबी। आओ जरा समझते हैं। अब यहाँ पे दो चीजें हो गई, प्राइस भी बढ़ा और अपना हम व्यय भी यानी एक्सपेंडिचर भी बढ़ाने वाले, दोनों चीज समझाते हैं, जरा समझना क्या कहते हैं। प्राइस जो है वो 24% बढ़ी, मतलब 100 रुपया था तो हमने प्राइस बढ़ा के हमारा अब प्राइस जो हो गई वो 124 रुपया हो गई है। और अब हुआ क्या कि हमने एक्सपेंडिचर बढ़ाया लेकिन मात्र 15% ही एक्सपेंडिचर बढ़ाया, जहां मतलब पहले 100 रुपए पे 100 रुपए खर्चा करते थे, अब हम वहां पे 100 पे 115 खर्चा करते हैं। तो कितनी खपत कम होगी? तो भैया अब आपको इन्हीं दोनों से मतलब है, कितना कम करोगे? 124 में से 15 माइनस कर लो, 9 5 14, यानी 9 कम करोगे कि नहीं करोगे? कितने में से? जो जल्दी से 124 है उससे, और इंटू क्या कर लोगे, 100 कर लोगे। क्या बात सभी को समझ में आई कि नहीं आई? खत्म हो गया क्वेश्चन। कटेगा क्या? 4 2 6 1 7 नहीं कटेगा ना, तो लेकिन चलो 4 से काट दे हम, चार तिया बारह और चार एक कनम चार, चार से काटोगे 25, तो 25 गुणे नौ बटा इकतीस is the right answer of this question. बोलो बात सभी को समझ में आया कि नहीं आया? अब यही आप इसी को सॉल्व करोगे, इसी PERCENTAGE में कोई ना कोई वैल्यू निकल के आएगी, इसी मतलब रेशियो में। धन्यवाद भैया, जल्दी भगवान करे हो जाए, है ना, हो जाए तो ज़बरदस्त पार्टी देते हैं, आप सभी को फिर बुलाते हैं अगर जल्दी से 1 मिलियन पे हम लोग पहुंच गए तो, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। तो भाई 7.2 बहुत अच्छा, क्या हो जाएगा 7.2 दे रखा है, यानी 7.2 कितना दे रखा है, लगभग मुझे लग रहा आएगा 7.25 के आसपास आएगा, तो 7.3 सही आंसर हो जाएगा। कठिन था क्या ये क्वेश्चन यार? नहीं ना, बिल्कुल ही तो आसान था, कुछ तो नहीं था भाई। प्राइस बढ़ी 100 से 125, हमने एक्सपेंड अपना व्यय यानी व्यय जो है वो बढ़ाया 15, कितना 9 ज्यादा कितना 125 से क्वेश्चन खत्म हो जाएगा, कुछ आपको नहीं करना पड़ेगा। अब अगला टाइप ये वाला आ जाता है, जरा देखो क्या कहता है ये टाइप और जरा जल्दी से बताओ क्या होगा सही आंसर। अभी तक मुझे विश्वास है ये बात बिल्कुल सही से है कि बहुत सारे बच्चे ये क्वेश्चन अभी तक नहीं करते थे, ये बात बिल्कुल मुझे पता है। बहुत सारे ऐसे बच्चे ये क्वेश्चन देख के डर जाते थे, उन्हें समझ में नहीं आता क्या करना है क्या नहीं। लेकिन आज के बाद अगर ये क्वेश्चन देखोगे ना तो मुझे लगता है सबसे पहले यही वाला सॉल्व करोगे, कहोगे सर जी ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन दे दिया।